हेलो फ्रेंड, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि इस समय हम CSS सीख रहे हैं और यह CSS का वीडियो नंबर एट है। और पिछले वीडियो में हमने CSS rounded borders तक कंप्लीट कर लिया था कि राउंडेड बॉर्डर्स क्या होते हैं और इनका इस्तेमाल हम अपने वेब डॉक्यूमेंट में किस तरीके से करते हैं। और आज की इस वीडियो से हम CSS margins क्या हैं और इनका इस्तेमाल हम किस लिए करते हैं, इस टॉपिक को कंप्लीट करेंगे। CSS margins क्या होती हैं। तो चलिए सबसे पहले हम जान लेते हैं CSS margins के बारे में कि CSS margins होती क्या हैं। जैसे कि यहाँ पे दिया गया है, the CSS margin property are used to create space around element, यानी कि जो CSS margin property होती है इसका उपयोग हम जैसे किसी डिव या मान लीजिए चारों तरफ अगर हमको स्पेस छोड़नी होती है तब हम CSS margins का यूज करते हैं। जैसे कि यहाँ पे CSS margins लिखा है, अब इसके टॉप में, इसके राइट साइड में और इसके बॉटम में और इसके लेफ्ट साइड में हमको स्पेस छोड़ना हो तो हम CSS margin का यूज करते हैं। अब एग्जाम्पल के लिए जैसे नोट्स को मिनिमाइज कर देते हैं, यहाँ पर आप लोग एक प्रोजेक्ट देख रहे हैं, जैसे यहाँ पे एक बॉक्स बना है, यानी कि एक डायग्राम बनाया गया है और इसमें समझाया गया है जो Margin होती है, जैसे कि बीच में हमारा कुछ भी मैटर लिखा हुआ है और इस बॉक्स के बाहर, जैसे कि ये हो गया हमारा टॉप साइड, ये हो गया हमारा राइट साइड और ये बॉटम और ये हमारा लेफ्ट। अब इस चारों तरफ अगर हमें जगह छोड़नी है यानी कि स्पेस छोड़ना है तब हम CSS margins का यूज करते हैं। तो यही हमारी CSS margin है, आप लोग यहाँ पर समझ भी गए होंगे। और यहाँ पर बताया गया है with CSS you have full control over the margins, यानी कि Margins जो होती हैं इनका हम CSS के माध्यम से ही इनको कंट्रोल कर सकते हैं कि हम लेफ्ट साइड में कितनी Margin छोड़ना चाहते हैं, राइट साइड में हम कितनी Margin छोड़ना चाहते हैं, या बॉटम या हम टॉप में कितनी Margin छोड़ना चाहते हैं। तो ये चीज़ें हम CSS से कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे बताया भी गया है margin for each side of an element top right bottom and left, यानी कि अगर हम किसी भी टेक्स्ट के चारों तरफ कोई भी स्पेस छोड़ना हो तो हम Margins का यूज करते हैं। जैसे कि यहाँ पे Margin इंडिविजुअल साइड्स दिया गया है, इसका मतलब ये है अगर हमको टॉप साइड में Margin छोड़नी हो तो यहाँ पे Margin टॉप प्रॉपर्टी यूज करना है। अगर हमको राइट साइड में Margin यूज करनी है तो उसके लिए Margin राइट प्रॉपर्टी का यूज करेंगे। अगर हमको Margin बॉटम यानी कि बॉटम में Margin छोड़ना हो तो उसके लिए हम बॉटम प्रॉपर्टी यूज करेंगे। लेफ्ट साइड में अगर Margin छोड़ना हो तो उसके लिए हम लेफ्ट प्रॉपर्टी यूज करेंगे। और यहाँ पे length specify margin in pixel, हम पिक्सल में रख सकते हैं, पॉइंट में रख सकते हैं, सेंटीमीटर में Margin को दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे आप लोग एग्जाम्पल में देख पा रहे होंगे, यहाँ पर हमारा यानी कि कुछ कोड लिखा गया है जिसमें हमने एग्जाम्पल के माध्यम से समझाया है। तो यहाँ पे क्या है ये तो आप समझते ही होंगे, HTML coding की गई है और यहाँ पर जो CSS use की गई है ये CSS हमारी जो है ये CSS हमारी इंटरनल CSS है, क्योंकि इंटरनल CSS को हम हेड सेक्शन के अंदर रखते हैं स्टाइल टैग के अंदर। तो यहाँ पर वही CSS लिखी गई है।
फिर यहाँ पे बॉडी टैग ओपन हुआ है और यहाँ पे बॉडी टैग क्लोज हुआ है। हेडिंग में यहाँ पे लिखा है यूजिंग इंडिविजुअल Margin प्रॉपर्टी, यानी कि अगर हमको चारों तरफ Margin छोड़ना हो तब हम इंडिविजुअल प्रॉपर्टी का यूज करेंगे, टॉप बॉटम राइट लेफ्ट, इस तरीके से हमको कोड लिखना होता है। और यहाँ पे क्या हुआ है, जैसे कि यहाँ पे जो कोड है, मान लो यहाँ पे पैराग्राफ पे छोड़ा, लेकिन इसमें एक ड्यू बनाई गई है, जैसे कि यहाँ पे एक ड्यू बनाई गई है और ड्यू यहाँ पे क्लोज हुआ, बीच में हमारा कंटेंट लिखा गया। अब इस ड्यू के चारों तरफ स्पेस छोड़ना है, तब हम इस तरीके से लिखेंगे। और यहाँ पे ड्यू जो है, ड्यू हमने, और यहाँ पे ड्यू में हमको जितनी भी Margin छोड़नी थी उसके लिए यहाँ पे कोड लिखा गया है। तो चलिए इसका हम प्रैक्टिकल देखते हैं, तब आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे। तो अपने नोट्स को करेंगे यहाँ से हम मिनिमाइज और आएंगे डेस्कटॉप स्क्रीन पर और यहाँ पे new dot H T M L की फाइल है, इसको ओपन कर लेते हैं। और पिछले वीडियो में हम इन सभी, तो पिछले वीडियो में हमने इन सभी टॉपिक को कंप्लीट किया था और इसके पिछले वीडियो को अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हो, क्योंकि यह मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है। और इसको यहाँ से क्लोज करेंगे और अपने इस फाइल को नोटपैड प्लस प्लस पे ओपन कर लेते हैं। तो नोटपैड प्लस प्लस पे ओपन करने के लिए इसी फाइल पर राइट बटन क्लिक करेंगे, edit with notepad plus plus पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे जो भी हमारा कोड लिखा गया है इस कोड को यहाँ पे हम हटा देंगे ताकि आप लोग अच्छे से समझ पाएँ। कोड को सेलेक्ट किया, हटा दिया, फाइल को सेव करेंगे और यहाँ से ब्राउजर में आके इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे हमारा जिसमें जो भी बॉर्डर वगैरह अप्लाई था वो सब कुछ हट जाएगा। अब यहाँ पे क्या है, जैसे कि जो हमारा यहाँ पे मैटर लिखा गया यानी जो टेक्स्ट लिखा गया है, एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे हमने एक पूरा पैराग्राफ लिखा, ये एक ये पैराग्राफ है और एक ये पैराग्राफ लिखा गया। फिर यहाँ पे हेडिंग टू में UPCISS prime YouTube channel लिखा गया है, जो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अब यहाँ पे जैसे UPCISS prime YouTube channel लिखा हुआ है, हम चाहते हैं इस पैराग्राफ के चारों तरफ अगर हमको स्पेस छोड़ना हो तो उसके लिए हम क्या करेंगे, Margin जो होती है Margin का इस्तेमाल करेंगे। तो आएंगे अपने नोट्स में और उसके लिए हमें यहाँ पे पैराग्राफ टैग ओपन करना है और यहाँ पे Margin टॉप से 100 पिक्सल, बॉटम से हमको, और बॉटम से हमको 100 पिक्सल, राइट से 150 और लेफ्ट से हमको 80 पिक्सल Margin छोड़नी है। तो इस कोड को हमें क्या करना है, आएंगे अपने नोटपैड प्लस प्लस में और यहाँ पे पैराग्राफ एक है, यानी कि जितने भी पैराग्राफ हैं सभी पैराग्राफ पे अप्लाई हो जाएगा। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे आएंगे यानी कि स्टाइल टैग के अंदर और यहाँ पे हम पी टैग लगाएंगे, curly bracket open and curly bracket close करना है और यहाँ से हम इंटर बटन प्रेस करेंगे। इंटर बटन प्रेस करेंगे और यहाँ पे हमको लिख लेना है Margin. अगर Margin छोड़ना तो यहाँ पे Margin टॉप, जिस साइड में Margin छोड़ना उस तरीके से हमको प्रॉपर्टी लिखना है। तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे Margin टॉप से अगर Margin छोड़ना चाहते हैं तो यहाँ पे Margin टॉप प्रॉपर्टी होती है, इसका इस्तेमाल करेंगे और यहाँ पे सेमी कॉलन लगाएंगे। अब जैसे कि टॉप से हम 100 पिक्सल चाहते हैं तो यहाँ पे 100 पिक्सल टाइप करेंगे, फिर हम यहाँ पे लगा देंगे कॉलन। यहाँ पे हमने कॉलन लगाया, ध्यान रहे यहाँ पे जो है ये हमारा कॉलन है और ये हमारा सेमी कॉलन है, तो यहाँ पे हमने सेमी कॉलन लगाया। फिर इंटर करेंगे और यहाँ पे हम टाइप करेंगे Margin. यहाँ पे Margin हमको राइट से छोड़नी है तो यहाँ पे राइट टाइप करेंगे।
Margin राइट, फिर हम यहाँ पे कॉलन लगा के यहाँ पे हम 150 पिक्सल करेंगे और सेमी कॉलन लगा देंगे। फिर फाइल को सेव करेंगे, आएंगे अपने ब्राउजर में और इसको यहाँ से करेंगे रिफ्रेश। तो जैसे ही रिफ्रेश किया, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे जितने भी पैराग्राफ लिखे थे हर पैराग्राफ के टॉप से और राइट से ही Margin छूटी है। अब यहाँ पे जो पैराग्राफ है इसमें से थोड़ा एक दो पैराग्राफ हम हटा देते हैं, तब आप लोग अच्छे से समझ पाएंगे। जैसे इस वाले पैराग्राफ को हम यहाँ पे हटा देंगे, यानी कि डिलीट कर देंगे, इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से इसको डिलीट कर देंगे। इस पैराग्राफ को डिलीट कर देंगे और यहाँ पे एक ये पैराग्राफ लिखा है, इस पैराग्राफ को यहाँ से कर देंगे डिलीट। डिलीट किया और फाइल को हम करेंगे यहाँ से सेव, फाइल सेव हो जाएगी। आएंगे ब्राउजर में और इसको यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे। तो जैसे ही रिफ्रेश किया, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे क्योंकि जो हमारा पैराग्राफ लिखा हुआ है ये हेडिंग टू जो है UPCISS prime YouTube channel, इसी हेडिंग के नीचे हमारा यहाँ पे पैराग्राफ लिखा गया है। अब यहाँ पे इसी पैराग्राफ के नीचे जो भी है मैटर लिखा है पूरा पैराग्राफ। अब यहाँ पर, अब यहाँ पर इसी हेडिंग के नीचे हमारा पैराग्राफ है और हमने UPCISS prime YouTube channel जो है ये पैराग्राफ है और इस पैराग्राफ में हमने टॉप से जो टॉप है यानी कि ऊपर का भाग, टॉप से हमने 100 पिक्सल छोड़ा है Margin यानी कि स्पेस चाहिए, और हम फिर राइट से Margin 150 पिक्सल चाहते हैं तो यहाँ पे हम राइट से Margin छोड़ देंगे। राइट से यहाँ पे 150 पिक्सल ये स्पेस छूटा है और टॉप से हमारा 100 पिक्सल छूटा है। अगर यही चीज़ अगर हम बॉटम से छोड़ना चाहें तो उसके लिए जो Margin होती है उसके लिए हम Margin यहाँ पे बॉटम टाइप करेंगे और सेमी कॉलन और Margin हम बॉटम से चाहते हैं 80 पिक्सल। यहाँ पे 80 पिक्सल चाहते हैं तो 80 पिक्सल टाइप करेंगे, फाइल को सेव करेंगे और आएंगे ब्राउजर में। अभी आप लोग देखना है इसी तरीके से जैसे ही इसको रिफ्रेश करेंगे बॉटम से हमारी Margin 80 पिक्सल हो जाएगी। अगर हम लेफ्ट साइड से भी छोड़ना चाहते हैं तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे Margin, Margin लेफ्ट और यहाँ पे हम लगाएंगे सेमी कॉलन और फिर यहाँ पे हम टाइप करेंगे 90 पिक्सल। फिर फाइल को सेव कर देंगे, आएंगे यहाँ पे ब्राउजर में, इसको यहाँ से रिफ्रेश करेंगे। तो इस तरीके से हमको क्या करना है, अगर हमें किसी भी पैराग्राफ के लेफ्ट राइट टॉप बॉटम से अगर स्पेस चाहिए तो हम उसके लिए Margin प्रॉपर्टी यूज करते हैं। और यहाँ पे एक ड्यू है, ड्यू भी बनाई गई है तो ड्यू को भी देख लेते हैं। अब जैसे कि मान लीजिए जो पैराग्राफ है, ये पैराग्राफ है और इसी पैराग्राफ के नीचे हमको बॉक्स बनाना है, बॉक्स के अंदर मैटर टाइप करना है, तो उसके लिए यहाँ पे ड्यू एक टैग होता है, ड्यू टैग ओपन करेंगे और यहाँ पे हम ड्यू टैग को कर लेंगे क्लोज। ड्यू टैग को ओपन किया, ड्यू टैग को क्लोज कर लिया। बीच में जैसे कि एग्जांपल के लिए इतना कोड हम यहाँ पे लिख लेते हैं, फाइल को करेंगे इतना कोड करेंगे कॉपी और इसी ड्यू के अंदर यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और फाइल को सेव करेंगे और आएंगे ब्राउजर में और इसको यहाँ से करेंगे रिफ्रेश। तो जैसे ही रिफ्रेश किया, अभी ये चीज़ जो है बिल्कुल पैराग्राफ के अकॉर्डिंग ही लग रही है, यानी कि पैराग्राफ ही है। लेकिन जब हम इस ड्यू के लिए कोई प्रॉपर्टी लिखेंगे, जैसे इसकी स्टाइल अगर बदलना है तो आएंगे अपने हम इंटरनल CSS में, यानी कि हेड टैग के अंदर जो स्टाइल टैग हमने यूज किया है जिसमें हम CSS यूज करते हैं, वहीं पे आएंगे और यहाँ पे हमको अपना कोड लिखना है। तो अगर हम पैराग्राफ पे अप्लाई करना चाहते थे तो पैराग्राफ लिखते थे और यहाँ पे हम ड्यू के लिए अप्लाई करना है तो यहाँ पे हम टाइप करेंगे ड्यू Div property curly bracket open and curly bracket close करना है और यहाँ पे इंटर करेंगे। तो जैसे कि जो हमने ड्यू बनाई है, अब इस ड्यू का बैकग्राउंड कलर हम बदलना चाहते हैं तो यहाँ पे आएंगे बैकग्राउंड कलर, बैकग्राउंड कलर रखेंगे और यहाँ पे लगा देंगे कॉलन। अब बैकग्राउंड कलर जैसे हम ब्लू रखना चाहते हैं तो यहाँ पे रख देंगे ब्लू, ब्लू बैकग्राउंड कलर रखेंगे और यहाँ पे लगाएंगे सेमी कॉलन और यहाँ पे फाइल को सेव करेंगे। फिर आएंगे ब्राउजर में और इसको यहाँ से कर लेंगे रिफ्रेश। तो जैसे ही रिफ्रेश किया आप लोग देख पा रहे होंगे इस पर एक बैकग्राउंड कलर आ जाएगा, क्योंकि ये हमारा क्या है, एक हमारा ड्यू बना हुआ है। अब इसमें जो टेक्स्ट लिखा है इसका कलर चेंज करना हो तो यहाँ पे हम कलर प्रॉपर्टी यूज करेंगे और यहाँ पे हमको जो भी कलर रखना हो, जैसे कि यहाँ पे हम टाइप कर लेते हैं वाइट कलर, वाइट कलर और फाइल को सेव करेंगे। आएंगे ब्राउजर में और इसको यहाँ से रिफ्रेश कर देंगे। तो रिफ्रेश किया तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे इस तरीके से टेक्स्ट का कलर भी चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या है, आएंगे नोट्स में और यहाँ पे Margin शॉर्ट हैंड भी है और एक हमारा और तरीका वो भी हम देखते हैं। जैसे कि आएंगे नोटपैड प्लस प्लस में। अब इसमें अगर हमको Margin छोड़ना है तो यहाँ पे आएंगे Margin, Margin यूज करेंगे और यहाँ पे कॉलन लगाएंगे। अब यहाँ पे मान लीजिए Margin जो है हम 50 पिक्सल छोड़ रहे हैं, तो 50 पिक्सल टाइप करेंगे, फाइल को सेव करेंगे, आएंगे ब्राउजर में और इसको यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे। तो यहाँ पे ध्यान से देखना, क्योंकि यहाँ पे हमने केवल Margin 50 पिक्सल रखी है, बल्कि यहाँ पे ना हम लेफ्ट राइट टॉप बॉटम से कुछ नहीं दिया। अगर हम केवल इस तरीके से Margin रखते हैं तो डिफ़ॉल्ट रूप से जो भी हमारा पैराग्राफ होगा या कोई ड्यू होगी उसके चारों तरफ हमारी जो Margin होगी वो Margin ऑटोमेटिक छूट जाएगी। अब यहाँ पे जो हमने Margin 50 पिक्सल रखा है और ये ड्यू है, इस ड्यू के टॉप लेफ्ट राइट और बॉटम से 50-50 पिक्सल छूट गई। अगर यहाँ पे हम और अधिक कर देते हैं, जैसे यहाँ पे हम 100 पिक्सल करेंगे, फाइल को सेव करेंगे, ब्राउजर में आके इसको रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे इस पैराग्राफ के टॉप बॉटम लेफ्ट राइट चारों तरफ से 100 पिक्सल Margin छूट जाएगी। तो ये होती है Margin, आप लोग समझ गए होंगे। और यहाँ पे जो हमने यूज की थी ये Margin, ये हमने अलग अलग यूज की। फिर उसी तरीके से एक यहाँ पे Margin शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी होती है। अब ये शॉर्ट हैंड Margin क्या है, मान लीजिए अगर जैसे यही पैराग्राफ हमारा जो लिखा है, यानी कि जो पैराग्राफ लिखा है, इस पैराग्राफ में हम लेफ्ट राइट टॉप बॉटम से Margin यूज करना चाहते हैं और यहाँ पे जो हमने लिखा है कोड हमारा बहुत अधिक लग रहा है, तो उसके लिए शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी यूज करते हैं। उसके लिए यहाँ पे केवल पैराग्राफ के अंदर Margin प्रॉपर्टी यूज करना है। अब हम टॉप से कितना Margin रखना चाहते हैं, ये हमारा जो 50 पिक्सल है राइट से है, ये हमारा जो है यहाँ पे ये हमारा बॉटम से है और 100 पिक्सल जो है हमारा लेफ्ट से है। तो इस तरीके से हम एक ही लाइन में अपना कोड लिख सकते हैं और CSS Margin हम उस पर अप्लाई कर सकते हैं। तो ये होती है CSS Margin. और यहाँ पे जो सबसे पहले वैल्यू आएगी ये हमारी टॉप के लिए होगी, फिर सेकंड नंबर पे जो वैल्यू आएगी ये हमारी राइट साइड के लिए होगी और यहाँ पे थर्ड नंबर पे जो आएगी हमारी बॉटम साइड के लिए और जो फिर लास्ट में आएगी हमारी लेफ्ट साइड के लिए होती है। तो आप लोग इतना तो समझ गए होंगे कि CSS Margins क्या है और इसका इस्तेमाल हम किस लिए करते हैं। जैसे कि यहाँ पे हम प्रैक्टिकल में यूज कर लेते हैं, Margin है, इस Margin को सेलेक्ट करेंगे, कॉपी किया और आएंगे हम अपने नोट्स में। अब यहाँ पे जो Margin है इस Margin को कर लेंगे सेलेक्ट और इसके जगह पे हम अपना कोड लिख देंगे, यानी कि शॉर्ट हैंड प्रॉपर्टी यूज कर लेंगे। आप लोग ये तो समझ ही गए होंगे। फिर फाइल को सेव करेंगे, ब्राउजर में आके इसको रिफ्रेश कर देंगे। तो जैसे ही रिफ्रेश किया आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे उस पैराग्राफ पे हमारे चारों तरफ Margin अप्लाई हो जाएगी। तो यहाँ पे हम CSS margins क्या होती हैं और इनका इस्तेमाल हम किस तरीके से करते हैं आप लोग समझ गए होंगे CSS margins के बारे में। फिर हमारा नेक्स्ट टॉपिक है CSS padding, कि CSS padding क्या है और इनका इस्तेमाल हम किस लिए करते हैं। तो जो CSS padding होती हैं बिल्कुल सेम हमारी CSS margin की तरह ही काम करती हैं। CSS margins क्या होती हैं, जब हम Margin यूज करेंगे तो उस टेक्स्ट या डिव या फिर इमेज के चारों तरफ स्पेस छोड़ती हैं, और अगर हम CSS padding use करेंगे तो जो भी टेक्स्ट होगा और हमारा डिव होगा या इमेज होगा उसके अंदर जो भी कंटेंट होता है उसके अंदर स्पेस छोड़ता है। जैसे कि यहाँ पे हम नोट्स को करते हैं मिनिमाइज, नोट्स को करेंगे मिनिमाइज और आएंगे अपने डेस्कटॉप स्क्रीन पर और यहाँ पे पैडिंग वाला जो भाग है इसको ओपन करेंगे। यहाँ पे जो बॉक्स बना है यहाँ पे अंदर की तरफ टॉप से कितना छोड़ना है, राइट से और लेफ्ट और बॉटम, ये होता है पैडिंग। तो आप लोग यहाँ पे समझ गए होंगे कि पैडिंग क्या है। तो फिर यहाँ पे जैसे कि उसी तरीके से इंडिविजुअल पैडिंग छोड़ना है, टॉप से कितना छोड़ना चाहते हैं, राइट से कितना छोड़ना है, बॉटम से, और पैडिंग हम लेफ्ट से कितना छोड़ना चाहते हैं। तो इस तरीके से कोड लिखेंगे, हमारा वो चीज़ अप्लाई हो जाएगा। जैसे कि यहाँ पे एक डिव बनाई है, बीच में पैराग्राफ है और इसके चारों तरफ यहाँ पे पैडिंग छूटी हुई है। तो उसी तरीके से जो हमने डिव बनाई है, इस डिव के चारों तरफ अगर हमको पैडिंग छोड़ना है तब हम कैसे छोड़ते हैं, तो आएंगे नोट्स में। अब जैसे कि जो डिव है Margin तो हमने यहाँ पे छोड़ी ही है। अब यहाँ पे जैसे पैडिंग, यहाँ पे हम टाइप करेंगे पैडिंग, पैडिंग जैसे कि केवल टाइप करेंगे और यहाँ पे हम लगाएंगे कॉलन और 50 पिक्सल यहाँ पे टाइप करेंगे, सेमी कॉलन लगा देंगे। अभी केवल हमने यहाँ पे पैडिंग 50 पिक्सल रखी है। फाइल को सेव करेंगे, ब्राउजर में आएंगे और इसको, इसको रिफ्रेश करेंगे तो आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो डिव है, डिव के अंदर जो भी कंटेंट लिखा था इस कंटेंट के चारों तरफ 50-50 पिक्सल पैडिंग छूट गई है। चारों तरफ कितनी छूटी है, चारों तरफ 50-50 पिक्सल पैडिंग यहाँ पे छूट गई। तो ये होती है पैडिंग। फिर इसके बाद क्या है, अगर मान लीजिए इसी डिव के हम चाहते हैं टॉप से हमको 20 ही छोड़ना है, राइट से हमको 80 छोड़ना है, यानी कि चारों तरफ डिफरेंट डिफरेंट प्रकार से हमें अगर पैडिंग छोड़ना है तो हमें क्या करना है, इसी तरीके से कोड जो है वो कोड हमको लिखना होता है। तो आएंगे नोट्स में और यहाँ पे जैसे केवल पैडिंग रखा, इसको यहाँ से करते हैं डिलीट। अब मान लीजिए हम चारों तरफ यहाँ पे पैडिंग छोड़ना चाहते हैं, तो उसके लिए यहाँ पे टाइप करेंगे पैडिंग टॉप। पैडिंग टॉप, अब टॉप से जो पैडिंग है हम चाहते हैं 40 पिक्सल छूटे, तो यहाँ पे पैडिंग टॉप से 40 पिक्सल छोड़ना है, सेमी कॉलन लगाना है। फिर यहाँ पे हम टाइप करेंगे पैडिंग और बॉटम से हम चाहते हैं जो हमारी यहाँ पे पैडिंग छूटे बॉटम से हमारी पैडिंग होनी चाहिए 50 पिक्सल, तो यहाँ पे हम 50 पिक्सल टाइप करेंगे और सेमी कॉलन लगाएंगे, फाइल को सेव करेंगे, ब्राउजर में आके इसको यहाँ से रिफ्रेश कर देंगे। तो जैसे ही रिफ्रेश किया आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो भी Margin हमने छोड़ी है यह केवल टॉप और बॉटम से ही छोड़ ली है, बल्कि लेफ्ट और राइट से हमने अभी कोई भी पैडिंग नहीं छोड़ी, इसीलिए टॉप से 40 पिक्सल और बॉटम से 50 पिक्सल आ रहा है। अब इसी तरीके से अगर हमको पैडिंग जो है लेफ्ट से छोड़नी हो तो यहाँ से हम पैडिंग लेफ्ट यूज करेंगे और जितने भी पिक्सल हमको यहाँ पे छोड़ना है टाइप करेंगे 60 पिक्सल, कॉलन लगा के फिर यहाँ पे हम सेमी कॉलन लगा देंगे। अब हम राइट से छोड़ना चाहते हैं तो उसी तरीके से पैडिंग राइट में और यहाँ पे कॉलन लगाएंगे, फिर यहाँ पे जैसे हम 70 पिक्सल चाहते हैं यहाँ पे 70 छोड़ देंगे। तो हमने क्या किया, पैडिंग हमने 40 पिक्सल छोड़ी है टॉप से, पैडिंग बॉटम से 50 पिक्सल, पैडिंग लेफ्ट से 60 पिक्सल और पैडिंग राइट से 70 पिक्सल। फिर फाइल को सेव करेंगे, आएंगे ब्राउजर में, इसको रिफ्रेश करेंगे। तो जैसे ही रिफ्रेश किया आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो भी पैडिंग थी चारों तरफ से आ जाएगी। तो हमने यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट प्रकार की पैडिंग रखी है। तो आप लोग ये भी समझ गए होंगे अगर हमें एक बॉक्स के अंदर कोई कॉन्टेंट रखना है तो उसको हम डिजाइन कैसे करते हैं, यानी कि CSS पैडिंग और Margin समझ गए होंगे। फिर यहाँ पे use the padding shorthand property दिया गया है। अब ये use the padding shorthand property क्या है, तो ठीक उसी तरीके से जिस तरीके से हमने Margin यूज की थी, यानी कि एक ही लाइन में टॉप बॉटम राइट लेफ्ट, यानी कि हम चारों तरफ से अगर छोड़ना चाहें तो इतने कोड की हमें ज़रूरत नहीं होती है। इस कोड को हटा के इसको यहाँ से कर देंगे डिलीट और डिलीट करेंगे। फिर यहाँ पे केवल हमको पैडिंग प्रॉपर्टी यूज करना है, कॉलन लगाना है। यहाँ पे हमने पैडिंग प्रॉपर्टी यूज की। अब जैसे हम चाहते हैं टॉप से हमको 50 पिक्सल पैडिंग छोड़ना है तो यहाँ पे पैडिंग छोड़ेंगे 50 पिक्सल टॉप से। फिर इसके बाद राइट से हमको 40 छोड़ना तो यहाँ पे 40 पिक्सल राइट से। फिर हमको यहाँ पे बॉटम से 60 पिक्सल चाहिए तो हम बॉटम से 60 पिक्सल, और लेफ्ट से हमको 90 पिक्सल चाहिए तो लेफ्ट से हम 90 पिक्सल, और यहाँ पे सेमी कॉलन लगाना है। फाइल को सेव करेंगे और यहाँ पे आएंगे ब्राउजर में और इसको यहाँ से रिफ्रेश कर देंगे। तो यहाँ पे रिफ्रेश करेंगे, अब क्या होगा, जो भी यहाँ यहाँ पे कंटेंट लिखा है इस कंटेंट के चारों तरफ हमारी पैडिंग छूट जाएगी। एक ही लाइन का कोड होता है इसको लिखने के लिए। तो यहाँ पे पैडिंग Margin समझ गए होंगे कि पैडिंग Margin क्या होती हैं और इसका इस्तेमाल हम किस लिए करते हैं। और अगले वीडियो में हम जानेंगे CSS हाइट विड्थ क्या है और इसका इस्तेमाल हम किस लिए करेंगे। तो हम मिलते हैं अगले वीडियो में। इस वीडियो में हम यहीं तक, और वीडियो देखने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for this watching video.